हेलो दोस्तों, नमस्कार। STUDY PORTAL में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों, आज हम बात करेंगे डीएसएसबी के अंदर 2021 में जो पीआरटी यानी प्राइमरी टीचर के फॉर्म अप्लाई किए गए थे उनका पेपर कब होगा, एग्जाम डेट क्या रहेगी, एग्जाम डेट की अनाउंसमेंट कब तक आ जाएगी और किस-किस तरीके से आप लोगों को सिलेक्शन तक पहुंचना है, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले ये बता दूं कि हम लोग डीएसएसबी के, चाहे वो पेपर वन हो चाहे वो पेपर टू हो, हम दोनों के नोट्स आपको कोरियर से प्रोवाइड करवाते हैं विद टेस्ट पेपर। इनको आप जब चाहो तब ऑर्डर कर सकते हैं। पीआरटी के लिए पूरे का पूरा सेट आपको अवेलेबल है, टीजीटी के लिए और पीजीटी के लिए, सबके लिए है, लेकिन यहाँ पीआरटी की बात कर रहे हैं तो उसका बता रहा हूँ। इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। अब बात रहेगी कि डीएसएसबी के अंदर, DSSSB के अंदर जो पीआरटी टीचर के फॉर्म अप्लाई करे गए थे 2021 में, उनके बारे में बच्चों का बार-बार ये क्वेश्चन आ रहा है कि सर एग्जाम कब होगा। अब एग्जाम पहले तो ये अंदाज़ा नहीं लग रहा था, पहले तो ये मानकर चला जा रहा था कि एग्जाम में थोड़ा टाइम मिलेगा, लेकिन अब आपको समय नहीं मिलेगा। और उसकी वजह ये है कि डीएसएसबी ने जो टीजीटी के फॉर्म भरवाए गए थे, डीएसएसबी ने जो टीजीटी के फॉर्म भरवाए गए थे पीआरटी के साथ ही 2021 में, उनकी एग्जाम डेट जो है वो अनाउंस कर दी है। एग्जाम डेट जो है वो अनाउंस हो चुकी है और ये एग्जाम डेट जो है वो सितंबर, सितंबर के लिए अनाउंस करी गई है, सितंबर 2021 की। इसमें कुछ सब्जेक्ट टीजीटी के हो चुके हैं और कुछ बाकी हैं। ये लिस्ट आई है फर्स्ट डीएसएसबी टीजीटी और पीआरटी के लिए फर्स्ट लिस्ट ये अनाउंस की गई है। और इसको क्यों अनाउंस किया गया है, इसको अनाउंस करने का जो सबसे बड़ा लॉजिक है वो क्या है, वो भी एक बार आप देख लीजिए। इसको अनाउंस करने का जो सबसे बड़ा लॉजिक है भाई वो ये है कि कोविड की जो थर्ड वेव है, कोविड नाइन्टीन की जो थर्ड वेव के बारे में बात हो रही है, वो दुनिया के अंदर कभी भी आ सकती है। और डीएसएसबी चाहता है कि इस थर्ड वेव से पहले पहले एग्जाम्स जो पेंडिंग है वो ले लिए जाएं। अब इसके लिए जो लिए फर्स्ट लिस्ट आई है, इसके बाद अब सेकंड लिस्ट आएगी और इस सेकंड लिस्ट में जो टीजीटी के पेंडिंग सब्जेक्ट हैं वो तो होंगे ही होंगे, उसके साथ आपका पीआरटी रहेगा। तो ये तो साफ-साफ मान के चला जा रहा है कि सितंबर, सितंबर लास्ट या फिर अक्टूबर फर्स्ट, ये समय है DSSB PRT की एग्जाम डेट का। जिन बच्चों को ये लगता है कि ऐसा नहीं होगा वो उनकी अपनी पर्सनल सोच हो सकती है, लेकिन हम इस बात को मानकर चल रहे हैं कि डीएसएसबी जितना जल्दी हो सकेगा अनाउंसमेंट एग्जाम की डेट की कर देगा, क्योंकि DSSSB चाहता है कि आने वाले दो महीने के अंदर अंदर जितने भी पेंडिंग एग्जाम हैं उनके जो परीक्षाएं हैं वो ले ली जाएं। क्यों? क्योंकि जो ऑनलाइन एग्जाम हो रहे हैं, पीजीटी के लिए जो सेंटर तैयारी करनी होती थी वो कर चुके हैं और जगह-जगह पर सब जगह स्कूलों के अंदर भी छुट्टियां चली हुई हैं, इंस्टीट्यूट्स में भी ज़्यादातर छुट्टियां चली हुई हैं, तो पेपर ऑर्गेनाइज कराने में डीएसएसबी को अब जरा सी भी मशक्कत नहीं होनी है। तो पीजीटी के एग्जाम वो ऑलरेडी मैक्सिमम ले चुका है, टीजीटी की उसने एग्जाम डेट अनाउंस कर दी है और पीआरटी की भी अनाउंसमेंट जल्दी हो जाएगी। जैसे ही आप लोगों को अनाउंसमेंट हमारे पास आएगी आपको हम शेयर कर देंगे। आज सिर्फ एक चीज डिस्कस मेरा करने का उद्देश्य था कि अगर आप तैयारी सच में कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि हमें अच्छे से तैयारी करनी है, तो आपको बहुत ज़्यादा वेट जो है वो नहीं करना चाहिए। और ऐसा इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा समय आप लोगों को नहीं मिलता है और दो महीने का समय आपके लिए वैसे कम होता है, बट अगर अच्छे से मेहनत करेंगे तो ये सफिशियंट भी आपके लिए रहने वाला है। तो आज ही आप लोग जी जान लगा दीजिए अपनी तैयारी के लिए और जितनी भी कोशिश होगी आप एक काम और कर दीजिए, बल्कि आप अपना नाम, अपने शहर का नाम, साथ में DSSSB और साथ में पीआरटी, अगर पीआरटी वाले बच्चे हैं तो ये लिख करके व्हाट्सएप कर दीजिए इस नंबर पर। जो भी इंफॉर्मेशन होगी एग्जाम से रिलेटेड वो आपको व्हाट्सएप के थ्रू हम लोग भेजते रहेंगे। और जितने भी हमारे लेक्चर्स आ रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, उनका लिंक आपको व्हाट्सएप पर आता रहेगा। जब जब हम टेस्ट डिस्कस करते हैं, क्योंकि टेस्ट भी हम डिस्कस करते हैं, उनके बारे में भी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और इस नंबर पर कॉल करके या व्हाट्सएप पर बात करके नोट्स तो आप जब चाहे मंगवा सकते हैं, दो से तीन दिन में आपको आपके घर पर मिल जाते हैं। आप अपने नोट्स से तैयारी कीजिए, जिस टॉपिक में प्रॉब्लम आती है वो हमें बताइए, उसी टॉपिक को हम वीडियो के थ्रू डिस्कस कर देंगे। अब आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। कोविड की सिचुएशन ज़्यादा अभी ख़त्म नहीं हुई है, दोबारा भी आने के चांसेज हैं। तो ऐसी स्थिति में ना ज़्यादा बाहर घूमें, ना कहीं भीड़ भड़ाके में जाकर बैठने की ज़रूरत है पढ़ाई के लिए। आराम से अपना एक कमरा पकड़िए और अपनी किताबों के साथ आप लोग लग जाइए। अगर दोस्तों किताबों का हाथ पकड़ लेंगे तो ज़िंदगी में सफलता पाने के लिए किसी नेता या किसी दादा के पांव पकड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये हम लोग मानते हैं। अगर किताबों का साथ रहा तो दुनिया साथ रहेगी और अगर किताबों का साथ छूटा तो दुनिया के अंदर सारे ऑप्शन छूट जाने हैं। तो दोस्तों अच्छे से मेहनत कीजिए और सिलेक्शन के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे सक्सेस उतनी ही जल्दी होने के चांसेज हैं। धन्यवाद, शुभकामनाएं।